कि हलो फैंस को दो चनल स्प्रोड़न के रिट में इस हट में आपको खुरा गदाओं के सबसे पहले अगर आपने चनल फाइब ने किया चनल फाइब पैस किजिए तो फीड़ों मिल सके पहले पर कपर कर कमुनिकल करें इंडिया एंगलेंड के बीच जो दूसरा याना बात कि किजा तो कॉंटी स्लेक्टिट 11 के बीच जो में अची जा रहा है उसमें दूसरे दिन की अगर बात किजाए तो बहुत ही बैतरी बात बादी याने हसीब हमीद दौरा जिनने एक सो बारा रनों की जबदस पहरी खेली इस किलावर बात किजाए किसी भी बले बात ने अच् के विकड लिया लेकिन सबसे बैतरिन बले बादी उमेश याद उने तीन विकड लेकर की इसके लावर बात किजाए तो हसीब हमीद ने भी 112 रनों की पारी खेली और दूसरे दिन का खेल खातम होने पर जबदस बले बादी हसीब हमीद ने की इसकि बड़ी खबर निकल के जा रही है और दूसरी बड़ी खबर कर निकल किया रही है आई प्याल 2021 के बागी बच्चे 31 मुकाबले जो 19 सतुमबर से 15 अक्तुबर के बीच खेले जाएंगे उससे लेटर खबर निकल किया रही है अगर बात की चाहिए तो चिनना इस बर्किंग और डेली कैपिटल की ट क्योंकि अभी तक शेडूल के अनॉसमेंट नहीं हो चुकि है लेकिन 19 सतुमबर से लेकर 15 अक्तुबर के बीची आई प्याल 2021 के बागी बचे मुगाबले खेले जाने है लेकिन अभी तक बीसे से इन इस पर पूरी तरह से शेडूल के अनूसमेंट नहीं की लेकिन चुनने की टीमों के लिए अभी तक पूरी तरह से कंफरमेशन नहीं कि वह कब जाएंगे लेकिन अगर यह बीस अगस्त से जाती है यह दोनों टीम में तो इनको लगबग यहने उसे बीच दिन पहले यहना कम असकम एक अगस्त से अपनी अपना जो कैम्प है वो इंडा में यह यह कीबर इसकत की बात की जाए तो सबसे बहतरीन विकट कीबर रिशाप पांथ ही है और अब वो करोना से रिकावर कर गें सुद्की बड़ी खाबर और उनका जो टेस्ट लिया गया था वो पूरी तरह से उसमें नेगेटिव आने के बाद उनको अब बैयो बबल में जॉइन किया जाएगा सब्की बड़ी खाबर आप देखने वाले बात होगी कि चार अगस्त से ओने वाले टेस्ट सीरीज में रिशाप पांथ होते हैं या नहीं होते हैं अभी तक पुरत गंपन मेशन नहीं दे सकते हैं लेकिन यतना तया है कि रिशाप पूरी तरह से फिट हो इसके लावर बात किजाए तो रिशाप पांध पूरी तरह से कोरोना से रिकावर कर गए इस होत की बड़ी खबर निकल के आ रही है और ददद दनकारी के लिए चैनल भाय आप जेब लगन पैस कीजिए तक फीड़ों में सकते हैं क्यू कर दो